पत्ना के सरकारी अस्पतल आईजेमेज में रैगिंग का मामला सामने आया है 2022 बेज के चात्र नितीश कुमार ने सिनियर चात्रों पर मारपीट और रैगिंग करने का आरोप लगाते हुए सास्प्री नगर थाने में केस तर्श कराया है उनका आरोप है कि कलास से जब घर जाने लगे तब सी आईडी कॉलनी के पास कुछ लड़कों ने घेड लिया कहा कि मेरे बॉस यानि हीमानशू से भीरे हो उनसे पंगा लिये हो इसे बीच भीर जमा हो गई और सभी लड़के फरार हो गए नितेश के लिकित बयान पर हीमानशू और मयंग शिर्वास्तव के खिलाफ केस तरश कर लिया गया है पुलिस मामले की च्छान बीन करने में जुटी है नितेश के साथ विवाद के बाद आईजीमेस के करीब पच्चास चात्र आईजीमेस के पास इसके भाई की दुकान को खोशते हुए पहुच गया नितेश की दुकान समझकर आशंगा मेडिको में घुस गया दवाद दुकान के स्टाफ पर रोड, लाठी, लोहे की चेन, इट और लोहे की धारदार हत्यार हमला कर दिया इस बावद दुकान दार राजीस कुमार सिंग ने भी आईजीमेस के पच्चास अग्याद चात्रों पर केस दर्श कराया है हाला कि राजीस कुमार ने कहा कि वो इस केस में समझाता कर लेंगे, वो लोग किसी दुसरे को खोशने के लिए आय थे इसे भीश आपको बता दे कि आईजीमेस के मेडिकल सुप्रिटेंडेंट डॉक्टर मनीस मंडल के अनुसार या मामला रैगिंग का नहीं है, मामला कुछ और है उन्होंने कहा कि आईजीमेस निदेशक डॉक्टर विंदे कुमार ने जाज के लिए पांस तदसे की कमीटी बना दी है कॉलेज के प्रचारिया रंजिता गुहा को कमीटी का अध्यक्ष बनाया गया इस कमीटी में प्रचारिया के अलावा जेनरल सर्चरी के बिभागत ध्यक्ष डॉक्टर पीके जह, शिशुरोग बिभाग के डॉक्टर रिजवान अहमर, पी आरो प्रवेज अहमद खान और प्रशासनिक अधिकारी संज्यक कुमार है Bureau Report, City Post Live